ममता सलेकार उधव सरकार और स्टालन सलेकार ओवेसी तक सरकार के फैसले का विरूद कर रहे हैं चात्र परेशान है और सियासत बेचैन परशिम बंगाल के मुख्य मंतरी ममता बैनर जी ने पिये मोदी को चिठी लिखी और हालात समाने होने तक जेई और नीड जैसी परिक्षाएं टालने की मांगी ममता ने लिखा प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी हमारी पिछली वीडियो कांफरेंस में मैंने सितमबर 2020 के अन तक विश्वे विध्यालें और कॉलेज में टामिनल परिक्षाओं को पूरा कराने के युजीसी के दिशा निर्देशों के खिलाफ आवाज उठाई थी इससे चात्रों के जीवन में खत्रा मंदराने की आशंका थी अब सिक्षा मंतराले के निदेश पर सितमबर में नीट और जेई 2020 परिक्षाओं आयोजित किये जाने को लेकर मैं फिर से केंद्र सरकार से अप्धिल करूँगी कि इन परिक्षाओं को तब तक के लिए स्थागित कर दें जब तक कि स्थिती फिर से ठीक ना हो जाए माननिये प्रधान मंतरी जी, ये कोई व्यवहरिक और संगत पूर्ण विकल्प नहीं है क्यूंकि ज्यादतर प्रदेशों में कोरोना के केस बढ़ते जा रहे हैं, इनमें कई जगों पर रेड जोन्स हैं और कई जगों पर परिवहन के शुरुवात नहीं होई है दुनिया भर में जहां कहीं भी स्कूल कॉलेज खोले गए हैं, वहां कोरोना के मामलों में तेजी आई है, हमारे देश में ज्यादा तर छात्र अपने माता पिता और दादा दादी के साथ रहते हैं, अगर संकरमन पहला तो जान लिवा होगा JEE और NEET की परिक्षा के खिलाफ दक्षिन के राज्जों से भी आवाज उठने लगी है, डियम के सुप्रीमो स्टालिन ने केंदर सरकार को चिठे लेकर परिक्षा टालने की अपील की, तो AI M.I.M. के अध्याक्ष असदुदीन O.S. ने भी चात्रों का समर्थन किया इतने दूर दूर से लड़के लड़कें आकर एक्षाम लिखेंगे और अभी भी कोविट बड़ी तेजी से चल रहा है, कोविट खतम नहीं हुआ है, तो मैंने अपनी बात को रखा है, सरकार से इस बात का डिमांड किया है, कि वो JEE डबली और NEET के एक्षाम को, वो उसको फिकर ही नहीं है, गौर तलब है कि JEE की परिशाएं एक से छे सितंबर के बीच और NEET की परिशा 13 सितंबर को आयोजित की जानी है, लेकिन कोरोना महामारी की वज़ा से चात्रे इसे टालने की मांग कर रहे हैं